शुपर बाद अच्छों हमारा टॉपिक चल रहा है स्टेट गौर्वर्मेंट राज जे सरकार कल के वीडियो में हमने आपको लेवल्स गौर्वर्मेंट पुलाए थे हैं कि इंडिया में सरकार कितने स्थर पर कारे करती हैं सरकार के कितने स्थर होते हैं पर रिर्स अमिंघ आपको बताया था लौकल लेवल पर इस थाने स्थरप स्थर पर इस को गरम carn Best ऑट है मिर्स थे कि स्थेट लेवल पर स्थेट लेवल्मेंट ह। और थर्ड लेवल होता हमारा थे सेंट्ल ल होगल्मेंट केंड सरकार अब बात है जो आपका topic है topic में है राज्य सरकार के कारिया कारिया को discuss करने से पहले इसमें topic ये भी है formation of state government formation of state government कर जिकर हम कल के वीडियो में करेंगे आज हम उस formation संबंदित कोई शब्द आते हैं उसमे उनको discuss करेंगे जिस्टे कि आपको formation में कोई problem ना है पहला शब्द आता है जब भी कोई government बनती है चाह लोकल लेवल पर बने state लेवल पर बने center लेवल पर बने एक शब्द आता है consistency एक particular area होता है एक particular area from which all the voters living there choose their representative एक area जहाँ पर कोई आप परतिनी दिखाड़ा होगा किसी party का निर्दले भी हो सकता है महाँ के वोटर्स उसको वोट देंगे वोई consistency होई स्टेट लेवल पर consistency का चेट छोटा होता है center लेवल पर बढ़ा होता है इसमें एक्जांपल भी दिया हुआ है पंचायत वार्ड पंचायत वार्ड का तो और भी बहुत छोटा होता है area वार्ड मेंबर चुने जाते है पिसले लेक्शन में रुड़की में आपने देखा होगा यह MLA से MPA चुने जाते है तो यह Constance एक शब्द है area जहां से वार्ड ख़ड़ा होता है जो हमारे परसिंट करता है उसको मोट देते है उसको मुट चुनते है मिस्वर्टी अब क्या होगा चुनने के बाद क्या होता है जो पार्ड़ी के मेंबर 50% से ज़्यादा होगे चैवो लोग सबा में हो चैवो इस्टेट गवर्णमेंट के में हो विदान सबा में हो जिसके मेंबर सबसे ज़्यादा होंगे वो पार्टी मिस्वर्टी पार्टी के लाईगे वो ही गवर्णमेंट फॉर्म करेगी और वही रूलिंग पार्टी के लाएगे 50% More than half दूसरी जो सबसे बड़ी पार्टी होगी वो अपोजिशन के लाएगे उसे विपक्ष कहा जाएगा यह रूलिंग पार्टी के मेंबर नहीं होते हैं यह विपक्ष में बैठते हैं और लोग संत्र में इनका बहुत बड़ा रोल है कि डाम के क्रेशी पाइंट उफ्यू से विपक्ष स्ट्रॉंग होना चाहिए क्योंकि विपक्ष का कान क्या है गौवर्नमेंट के कारियों के के बारे में पूछना कोशनिंग करना डिस्कुशन करना यह अपूशन के वक्ष कारियों होते हैं जो भी संसर्थ में या इस्टेट गौवर्नमेंट के एसेंबली में विधान सभा में डिस्कुस होते हैं तो तीन शब्दें फॉर्मिशन का हमकल पढ़ाएंगे तीन शब्द आएंगे इसको आज इसलिए हमने किलियर कर लिया है कॉंसिट्वेंसी क्या होती है मिजोर्टी क्या होती है पूशन क्या होता है इन तीनों शब्दों को आज आप लिखेंगे, समझने कोशिश करेंगे, नहीं होगा, तो मुझे से डिस्कस करेंगे. धन्यवाद।